नमस्कार सभी साथियों को, स्वागत करता हूं सभी का इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है स्टडी विद PN LODHA। साथियों, रीट पात्रता व मुख्य परीक्षा हेतु, साथ ही 1st ग्रेड और 2nd ग्रेड की शिक्षक भर्ती हेतु मनोविज्ञान का पेपर नंबर 39 आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं, जिसमें शिक्षण विधियों के बहुत ही अच्छे और शानदार क्वेश्चन देखने को आपको मिलने वाले हैं। तो चलिए एक एक प्रश्न को अच्छी तरह से देखेंगे। शिक्षण विधियों के साथ में आपके साइकोलॉजी और हिंदी के भी 100-100 टेस्ट लिए जा रहे हैं। यहाँ पर देखिए साइकोलॉजी के 50 टेस्ट हो चुके हैं, हिंदी के 40 टेस्ट हो चुके हैं। साइकोलॉजी ये शिक्षण विधियों के भी ये लगभग 40 टेस्ट हो चुके हैं, तो बिल्कुल निश्चिंत रहिएगा साथियों। साथ ही आरबीएससी और एनसीईआरटी की जो किताबें हैं वहाँ से भी आपके लिए 100 तो राजस्थान जीके की क्लास है और 100 ही टेस्ट आपके लिए लेकर मैं चल रहा हूँ साथियों। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। पहला प्रश्न देखेंगे। पहला प्रश्न है आपके, गणित के ज्ञान का प्रारंभ सबसे पहले किस देश में हुआ? जापान, चीन, भारत और यूनान। साथियों प्रश्न संख्या एक में राइट आंसर बताइए, गणित के ज्ञान का प्रारंभ सबसे पहले किस देश में हुआ? इसका जो सही आंसर है साथियों वो है भारत में। कहाँ पर हुआ साथियों? भारत में ही सबसे पहले गणित के ज्ञान का प्रारंभ हुआ था। विकल्प नंबर आपका तीन सही है प्रश्न नंबर एक में। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे साथियों प्रश्न नंबर दो की ओर। दूसरा प्रश्न है, खेल विधि का प्रमुख दोष है सर्वांगीण विकास, क्रियाशीलता, थकावट का अनुभव होना और लक्ष्य से भटक जाना। तो देखो दोष की बात की जा रही है, यहाँ पर क्रियाशीलता दोष नहीं होता है, ना ही सर्वांगीण विकास दोष होता है साथियों। तीसरा या चौथा विकल्प आपका एक आंसर है, तो इसका जो सही उत्तर रहेगा खेल विधि का प्रमुख दोष होता है लक्ष्य से भटक जाना साथियों, क्योंकि खेल खेल में जिस लक्ष्य के लिए, जिस उद्देश्य की पूर्ति के लिए हम खेल खेलते हैं, हम खेल खेल में उससे भटक जाते हैं साथियों। थकावट का अनुभव होना इसका प्रमुख दोष नहीं होता है। चौथा विकल्प आपके प्रश्न नंबर दो में सही है। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे प्रश्न संख्या तीन की ओर। तो चलिए तीसरा प्रश्न देख लेते हैं। आपके प्रश्न नंबर तीन है, श्रव्य दृश्य का, सामग्री का उपयोग निम्न में से किस आधार पर महत्वपूर्ण है? इंद्रियों का संबंधित ज्ञान से साक्षात्कार होता है, कम समय में अधिक ज्ञान होता है, आकर्षक एवं रुचिपूर्ण स्पष्टीकरण होता है और शिक्षक को ज्ञान स्पष्ट करने में सहायता मिलती है। तो तीसरा क्वेश्चन, चारों ही विकल्प आपको सही लग रहे होंगे, बट चारों ही विकल्प सही नहीं है, किसी एक विकल्प का यहाँ पर आपको चुनाव करना है। साथियों श्रव्य दृश्य सामग्रियों से क्या होता है साथियों, कम समय में अधिक ज्ञान मिलता है, आकर्षक एवं रुचिपूर्ण स्पष्टीकरण भी होता है, शिक्षक को ज्ञान स्पष्ट करने में सहायता भी मिलती है। बट इन तीनों से जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो है इंद्रियों का संबंधित ज्ञान से साक्षात्कार हो जाता है, क्योंकि हम चीज़ों को दृश्य श्रव्य एक साथ दोनों इंद्रियां क्रियाशील रहकर चीज़ों को सीखती है। अतः पहला विकल्प आपके प्रश्न नंबर तीन में सही रहेगा। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर चार पर। तो चौथा प्रश्न देखते हैं, पाठ्य पुस्तक कक्षा कक्ष के प्रयोग हेतु निर्धारित की गई पुस्तक है, यह कथन किसका है? रोजर बेकन का, एन एन शर्मा का, अग्रवाल का और बेकन का। बेकन दो बार टाइपिंग हुआ है, इसके लिए माफी चाहता हूँ। तो साथियों ये कथन भी बेकन के द्वारा ही कहा गया है कि जो पाठ्य पुस्तक होती है वो कक्षा कक्ष के प्रयोग हेतु निर्धारित की गई पुस्तक है कि कक्षा कक्ष में जो पुस्तक प्रयोग होगी वही क्या कहलाती है, पाठ्य पुस्तक। तो विकल्प नंबर आपका पहला भी यहाँ पर सही है और चौथा विकल्प भी सही है, क्योंकि दोनों सेम विकल्प है यहाँ साथियों चौथे प्रश्न में। तो नेक्स्ट प्रश्न नंबर पांच की ओर बढ़ते हैं। पांचवा प्रश्न है, मूल्यांकन की सबसे बड़ी विशेषता है विश्वसनीयता, व्यापकता, जांच में सुगमता और व्यावहारिकता। पांचवें प्रश्न में सबसे बड़ी विशेषता आपको बताना है साथियों। जांच में सुगमता तो आप एक, एक तरफ ए, बिल्कुल रख सकते हो, व्यावहारिकता, व्यापकता या विश्वसनीयता, इन तीनों में से आपका एक सही आंसर होगा। तो बताओ पांचवें प्रश्न में कौन सा विकल्प आपका सही है? देखो मूल्यांकन की सबसे बड़ी विशेषता एक तो वस्तुनिष्ठता को माना जाता है, एक वैधता को माना जाता है और एक विश्वसनीयता को माना जाता है। और यहाँ पर क्या दे रखा है साथियों, विश्वसनीयता दे रखा है। अतः यहाँ पर जो विश्वसनीयता वाला प्रथम विकल्प है प्रश्न नंबर पांच में, यही आपका सही और सटीक उत्तर होगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न नंबर छह पे आते हैं। तो छठा प्रश्न, मूल्यांकन संबंधी ब्लूम का चिंतन है, शिक्षक केंद्रित है, बाल केंद्रित है, विषय केंद्रित है और उद्देश्य केंद्रित है। छठे प्रश्न में देखिए, मूल्यांकन संबंधी ब्लूम ने यहाँ पर शैक्षिक उद्देश्यों का वर्गीकरण किया है और इनका जो मूल्यांकन संबंधी चिंतन है साथियों वो शिक्षक केंद्रित, बाल केंद्रित या विषय केंद्रित नहीं है, बल्कि उद्देश्य केंद्रित है। कैसा है? उद्देश्य केंद्रित है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप इसको मान सकते हो इस टेस्ट का साथियों, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, अच्छी तरह से प्रश्न को देख लीजिए, चाहो तो स्क्रीनशॉट भी आप इसका ले सकते हो साथियों। फोर्थ विकल्प प्रश्न नंबर छह में बिल्कुल सही रहेगा, उद्देश्य केंद्रित है ब्लूम का चिंतन। ठीक है, अच्छी तरह से इस प्रश्न को याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर सात की ओर। तो सातवां प्रश्न देख लेते हैं, आपके प्रश्न संख्या सात। शिक्षण में मूल्यांकन के प्रमुख कार्य है निदान, उपचार और शिक्षण में सुधार, उपचार प्रगतिपरक और शिक्षण में सुधार, निदान, उपचार और प्रगतिपरक और निदान, प्रगतिपरक और शिक्षण में सुधार। तो देखो निदान और उपचार तो आना ही आना है, तो जिस जिसमें निदान उपचार दोनों नहीं दे रखे हैं वो आपका आंसर नहीं होगा साथियों। तो एक तो यहाँ पर निदान तो दे रखा है लेकिन उपचार नहीं दे रखा है तो ये गलत है, उपचार तो दे रखा है लेकिन निदान नहीं दे रखा है तो ये भी गलत है। शिक्षण में निदान, उपचार और शिक्षण में सुधार, निदान, उपचार और प्रगतिपरक। साथियों मूल्यांकन का जो प्रमुख कार्य होता है वो होता है निदान करना, उपचार करना और प्रगतिपरक करना। विकल्प नंबर तीन आपके प्रश्न नंबर सात में मूल्यांकन के प्रमुख कार्यों में आता है। शिक्षण में जो मूल्यांकन के प्रमुख कार्य है वो तीसरे विकल्प में दे रखे हैं साथियों। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर आठ की ओर। सातवें में आपके थर्ड विकल्प ही बिल्कुल सही रहेगा।
आपके आठवां प्रश्न देख लेते हैं। आपके प्रश्न नंबर आठ है, कोठारी आयोग के अनुसार मूल्यांकन किस प्रकार की प्रक्रिया है? सतत, उपयोगी, अनुपयोगी और सभी। तो देखो उपयोगी और अनुपयोगी तो विपरीत हो गए, मतलब अनुपयोगी तो गलत है क्योंकि कोठारी आयोग ने ये थोड़ी माना है कि मूल्यांकन अनुपयोगी प्रक्रिया है, तो ये सभी वाला भी गलत हो गया साथियों, दो तो गलत हो गए। सतत या उपयोगी, आठवां प्रश्न मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है साथियों, ये भी कोठारी आयोग के अनुसार। कोठारी आयोग के अध्यक्ष कौन थे? दौलत सिंह कोठारी, और उन्नीस सौ चौंसठ छाछठ में ये समिति बन करके उन्होंने अपनी रिपोर्ट उन्नीस सौ छाछठ में दी थी, चौसठ में बनी थी। साथियों इसके अनुसार मूल्यांकन की जो प्रक्रिया है वो सतत मतलब लगातार चलने वाली प्रक्रिया है। आठवें प्रश्न में प्रथम विकल्प आपके सही रहेगा। नेक्स्ट प्रश्न नंबर नौ पे आते हैं, तो चलिए नौवां प्रश्न देख लेंगे। आपके प्रश्न संख्या नौ, निम्न में से कौन सा द्वितीय भाषा शिक्षण का उद्देश्य नहीं है? पहला विकल्प, बोलने की क्षमता के अनुरूप लिखने की क्षमता का विकास करना। दूसरा है विभिन्न क्षेत्रों स्थितियों में हिंदी की विभिन्न प्रयुक्तियों को समझने की योग्यता का विकास करना। तीसरा है हिंदी के व्याकरणिक नियमों को कंठस्थ करना। और चौथा है दैनिक जीवन में हिंदी में समझने बोलने की क्षमता का विकास करना। देख लो अच्छे से प्रश्न को और फिर सही उत्तर का चयन करो। साथियों द्वितीय भाषा शिक्षण का जो उद्देश्य नहीं है उसका चुनाव आपको प्रश्न संख्या नौ में करना है। तो पहला विकल्प देखते हैं, बोलने की जो क्षमता है उसके अनुरूप बालक में लिखने की क्षमता का विकास भी होना चाहिए, ये इसका उद्देश्य है। विभिन्न क्षेत्र स्थितियों में हिंदी की विभिन्न जो प्रयुक्तियाँ हैं उसको समझने की योग्यता का विकास भी बालक में होना चाहिए, ये भी इसका उद्देश्य है। हिंदी के व्याकरणिक नियमों को कंठस्थ करना, ये कंठस्थीकरण शब्द गलत आ गया यहाँ पर, क्योंकि कंठस्थीकरण मतलब रटने से लिया जाता है, तो ये द्वितीय भाषा शिक्षण के उद्देश्यों में सम्मिलित नहीं होता है साथियों। तो नौवें प्रश्न में आपके तीसरा जो विकल्प है ये द्वितीय भाषा शिक्षण का उद्देश्य नहीं है, अतः प्रश्न संख्या नौ में आपके तीसरा ही विकल्प बिल्कुल सही रहेगा। बाकी चौथा विकल्प जो कह रहा है कि दैनिक जीवन में हिंदी में समझने और बोलने की क्षमता का विकास, ये तो बिल्कुल उद्देश्य है, क्लियर है। तो ओनली थर्ड विकल्प आपके नौवें प्रश्न का सही उत्तर है। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर दस की ओर। तो दसवां प्रश्न, हिंदी भाषा शिक्षण के कितने उद्देश्य है? एक है, दो है, तीन है और चार है। तो बताओ प्रश्न नंबर दस में कौन सा विकल्प सही रहेगा? हिंदी भाषा शिक्षण के उद्देश्य कितने होते हैं? तीन उद्देश्य होते हैं साथियों, ज्ञानात्मक उद्देश्य, भावात्मक उद्देश्य और क्रियात्मक उद्देश्य। थर्ड विकल्प आपके प्रश्न नंबर दस में सही है साथियों। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या ग्यारह की ओर। चलिए ग्यारहवां प्रश्न देख लेंगे। प्रश्न नंबर ग्यारह है, भाषाई कौशल में अंत में विकास करना चाहिए, सुनने का, बोलने का, पढ़ने का और लिखने का। देखो भाषाई कौशलों का क्रम क्या होता है, सबसे पहला आपका आता है सुनना, उसके बाद में आपके आता है सुनने के बाद में बोलना, बोलने के बाद में आपके आता है पढ़ना, और पढ़ने के बाद में आपके आता है लिखना। तो ये चार भाषाई कौशल होते हैं साथियों। सबसे पहले सुनने का विकास किया जाता है, जबकि सबसे अंत में लिखने का विकास किया जाता है। सबसे सरल भाषाई कौशल सुनना या श्रवण कौशल है और सबसे कठिन कौशल लेखन या लिखना कौशल है। तो विकल्प नंबर आपका जो चार है प्रश्न नंबर ग्यारह का सही उत्तर होगा साथियों। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न संख्या बारह की ओर। तो बारहवां प्रश्न देख लेते हैं। श्रुतलेख का उपयोग तभी है जब, कब? जब विश्लेषण हो, जब मूल्यांकन हो, जब संशोधन हो और जब परीक्षण हो। तो बारहवें प्रश्न में राइट आंसर बताइए। श्रुतलेख सुनकर के लिखना ही क्या कहलाता है? श्रुतलेख कहलाता है। एक बात समझिए, यहाँ पर एक अध्यापक चीजों को बोल रहा है, वाचन कर रहा है, ठीक है, बोल रहा है। छात्र जो है साथियों, जितने भी वहां पर छात्र है उन चीजों को सुनकर के लिख रहे हैं, ठीक है, सुनकर के लिख रहे हैं, कुछ भी शब्द वो बोल रहे हैं, वाक्य बोल रहे हैं, जो भी वो लिखवा रहा है। अब ये छात्र चीजों को सुनकर के लिख रहे हैं तो ये श्रुत लेखन हुआ। अब ये गलतियां भी कर रहे हैं, सही भी लिख रहे हैं, अगर इन गलतियों को सुधारा नहीं गया तो श्रुत लेखन का मतलब नहीं आएगा साथियों। अतः श्रुत लेख का उपयोग कब माना जाता है? जब उसमें संशोधन हो। तीसरा विकल्प आपके प्रश्न नंबर बारहवें में सही रहेगा साथियों। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर तेरह की ओर। तो तेरहवां प्रश्न देख लेते हैं। आपके प्रश्न नंबर तेरह है, मौन वाचन के अंतर्गत मानसिक क्रिया का सबसे प्रमुख पक्ष है एकाग्रता, अर्थग्राहिता, निरंतरता और क्रमबद्धता। चारों ही बेस्ट विकल्प आप कह सकते हो। चारों ही विकल्प वास्तव में शानदार है, कंफ्यूज करने वाले विकल्प है। मौन वाचन की बात की जा रही है तेरहवें प्रश्न में। साथियों, मन ही मन में जो चीजें हम पढ़ते हैं वो कहलाता है मौन वाचन। इसके अंतर्गत जो हमारी मानसिक क्रिया है इसका सबसे प्रमुख पक्ष निरंतरता भी होता है, एकाग्रता भी होता है, क्रमबद्धता भी होता है और अर्थग्राहिता भी होता है। बट इसमें देखें अपन तो चारों में जो सबसे बेस्ट है वो है अर्थग्राहिता। जो चीजें हम मन ही मन में पढ़ रहे हैं साथियों, मन ही मन में, वो अगर हम समझ नहीं रहे हैं, उसका अर्थ ग्रहण नहीं किया जा रहा है, तो चाहे कितनी ही एकाग्रता से पढ़ो, निरंतरता से पढ़ो, क्रमबद्धता से पढ़ो, उसका कोई मतलब नहीं निकलता है। अतः यहाँ पर तेरहवें प्रश्न में आपके दूसरा विकल्प सही रहेगा। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर चौदह की ओर। तो चौदहवां प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न संख्या चौदह, भाषा की मौखिक अभिव्यक्ति के विकास हेतु सबसे उपयोगी शिक्षण विधि कौन सी है? देखो और बोलो विधि, सुनो और बोलो विधि, ध्वनि साम्य विधि और अभ्यास विधि। तो चौदहवें प्रश्न में कौन सा विकल्प आपका सही रहेगा? मौखिक अभिव्यक्ति का आपको विकास करना है, इसके लिए सबसे उपयोगी शिक्षण विधि पूछी जा रही है। अभ्यास विधि को एक तरफ रख दीजिए, तीन विकल्प है, देखो और बोलो और सुनो और बोलो। तो साथियों मौखिक अभिव्यक्ति का विकास आपको करना है तो यहाँ चौदहवें प्रश्न में जो सही आंसर है वो रहेगा विकल्प नंबर दो, सुनो और बोलो। तभी भाई सुनेंगे एक बार सुनना पड़ता है। सुनना मतलब कि भाई चीज़ों को हम समझ रहे हैं सुन करके और फिर हम उसको व्यक्त कर रहे हैं, तो इससे हमारा मौखिक जो अभिव्यक्ति है हमारी वो सर्वोत्तम रूप से विकसित होगी। अतः विकल्प नंबर दो आपके प्रश्न नंबर चौदह में सही रहेगा साथियों। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न संख्या पंद्रह की ओर। तो आपके पंद्रहवां प्रश्न, शब्द भंडार में वृद्धि करने की प्रमुख विधि कौन सी है? एकालाप, संलाप, विलाप और वार्तालाप। देखो विलाप का मतलब तो रोने से लिया जाता है, संलाप भी इसके आंसर नहीं रहेगा, ना ही एकालाप रहेगा। शब्द भंडार में यदि आपको वृद्धि करनी है तो इसकी जो प्रमुख विधि होगी वो होगी वार्तालाप। वार्तालाप का अर्थ बातचीत करने से लिया जाता है साथियों। अतः विकल्प नंबर चार आपके प्रश्न संख्या पंद्रह का बिल्कुल सही उत्तर होगा, क्योंकि बातचीत करेंगे तभी तो शब्द भंडार में वृद्धि होगी। दिए गए विकल्पों में से वार्तालाप ही सबसे बेस्ट आंसर है, तो फोर्थ विकल्प आपके प्रश्न पंद्रह में सही है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर सोलह की ओर बढ़ते हैं। तो चलिए सोलहवां प्रश्न देख लेते हैं। सोलहवां प्रश्न है, रचना में मुख्य भूमिका किस लेखन की रहती है? निबंध लेखन की रहती है, पत्र लेखन की रहती है, कविता लेखन की रहती है और इनमें से कोई भी नहीं। तो देखो सोलहवें प्रश्न में यहाँ इनमें से कोई नहीं वाला विकल्प आप हटा दीजिए। अब आपके पास तीन चीजें हैं, निबंध लेखन, पत्र लेखन और कविता लेखन। साथियों रचना अगर आप कर रहे हो तो सबसे जो मुख्य भूमिका पत्र या कविता लेखन की नहीं होगी बल्कि निबंध लेखन की होगी, क्योंकि निबंध लेखन में आप अपने विचारों को सुव्यवस्थित क्रम में जमा सकते हो साथियों, दूसरे और तीसरे विकल्प के बजाय। तो विकल्प नंबर आपका जो एक है सोलहवें प्रश्न का सही उत्तर होगा साथियों। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर सत्रह की ओर। तो सत्रहवां प्रश्न देख लेते हैं। आपके प्रश्न नंबर सत्रह है, रचना शिक्षण में कैसे बढ़ना चाहिए? जटिल से सरल की ओर बढ़ना चाहिए, स्थूल से सूक्ष्म की ओर बढ़ना चाहिए, ज्ञात से अज्ञात की ओर बढ़ना चाहिए और इनमें से कोई भी नहीं। तो इनमें से कोई नहीं वाला विकल्प आप वापस हटा दीजिए, क्योंकि ये आपका आंसर नहीं होता है। रचना शिक्षण में जटिल का मतलब किससे लिया जाता है साथियों? कठिन, ठीक है, जो चीज़ें कठिन होती है उसका एक शब्द और यूज किया जाता है उसके लिए जटिल। तो कठिन से सरल की ओर नहीं बल्कि सरल से कठिन की ओर बढ़ना चाहिए, तो ये गलत हुआ आपके सत्रहवें प्रश्न में प्रथम विकल्प तो गलत हो गया। स्थूल से सूक्ष्म की ओर नहीं, सूक्ष्म से स्थूल की ओर बढ़ना चाहिए, ये भी गलत है। ज्ञात से अज्ञात की ओर, ये बिल्कुल इसका सटीक आंसर है साथियों। रचना शिक्षण में हमें ज्ञात से अज्ञात की ओर बढ़ना चाहिए। पहले जो चीजें हम जानते हैं, ज्ञात का मतलब जो चीजें हम जानते हैं उससे किसकी तरफ बढ़ना चाहिए? अज्ञात की तरफ बढ़ना चाहिए। तो सत्रहवें प्रश्न में आपके थर्ड विकल्प सही रहेगा साथियों। नेक्स्ट नेक्स्ट अठारहवां प्रश्न देखेंगे, लेकिन वीडियो को अच्छा लगे, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और कम से कम वीडियो को दो तीन जगह शेयर जरूर करिएगा साथियों। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लेना, ताकि प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। क्लियर है सभी के ये चीज़ें, ताकि अगले प्रश्न की ओर बढ़ सके। तो चलिए अठारहवां प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न नंबर अट्ठारह, कविता शिक्षण का प्रमुख उद्देश्य है शब्दार्थ बोध, मनोरंजन करना, रसानुभूति और गायन क्षमता। देखो कविता शिक्षण, कविता शिक्षण किसके अंतर्गत आती है? पद्य शिक्षण के अंतर्गत आती है। किसके अंतर्गत आती है? पद्य शिक्षण के अंतर्गत आती है। तो इसका प्रमुख उद्देश्य बालकों का मनोरंजन करना तो कदापि नहीं हो सकता, ये गलत है। शब्दार्थ बोध भी इसका सही अर्थ नहीं निकलता है, ना ही गायन क्षमता इसका प्रमुख उद्देश्य है। तो फिर कौन सा विकल्प बचा? विकल्प नंबर तीन, रसानुभूति कविता शिक्षण का प्रमुख उद्देश्य माना जाता है। रसानुभूति है, आपके भावानुभूति है, साथियों सौंदर्यानुभूति है, ये कविता या पद्य शिक्षण के प्रमुख उद्देश्यों में सम्मिलित होते हैं। तो विकल्प तीन ही आपके अठारहवें प्रश्न में सही है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर उन्नीस को देखेंगे। तो उन्नीसवां प्रश्न है, मनोवैज्ञानिक होती है कहानी, नाटक, कविता और घटना वर्णन। Important question, very important question है साथियों। इनमें से क्या मनोवैज्ञानिक है, आपको उन्नीसवें प्रश्न में इसका जवाब देना है। कविता मनोवैज्ञानिक नहीं है, ना ही घटना वर्णन, ना ही नाटक, बल्कि कहानी को मनोवैज्ञानिक माना जाता है साथियों। इसलिए छोटे बच्चों को कहानी से ज़्यादा पढ़ाया जाता है और कहानी शिक्षण का उद्देश्य भी होता है बालक की जो है इसकी कल्पना शक्ति का विकास करना। अतः विकल्प नंबर आपका जो एक है प्रश्न संख्या 19 में, यही आपका सही उत्तर होगा। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न संख्या 20 की ओर। तो बीसवां प्रश्न देख लेते हैं। उपचारात्मक शिक्षण किस प्रकार का कार्य है? आदेशात्मक कार्य है उपचारात्मक शिक्षण, अनुदेशात्मक कार्य है उपचारात्मक शिक्षण, नकारात्मक कार्य है उपचारात्मक शिक्षण या सैद्धांतिक कार्य है उपचारात्मक शिक्षण। देखो उपचारात्मक शिक्षण में जो छात्र की कमजोरियाँ होती है उन कमजोरियों को दूर करने का कार्य किया जाता है साथियों। ये आदेशात्मक या नकारात्मक नहीं होता है, बल्कि उपचारात्मक शिक्षण को अनुदेशात्मक माना जाता है। क्या माना जाता है? अनुदेशात्मक माना जाता है। तो बीसवें प्रश्न में आपके सेकंड विकल्प बिल्कुल सही है। नेक्स्ट इक्कीसवें प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तो चलिए देख लेते हैं आपके प्रश्न नंबर 21 को। तो साथियों प्रश्न संख्या 21 है आपके, हिंदी विषय के मूल्यांकन हेतु वस्तुनिष्ठ प्रश्न पत्र की आवश्यकता क्यों है? छात्रों को अंक देना सरल तथा अधिक विश्वसनीय होता है। छात्रों को मौलिक अभिव्यक्ति के अवसर मिल जाते हैं। छात्रों को संपूर्ण पाठ्यक्रम का अध्ययन नहीं करना पड़ता है और छात्रों को लेखन शैली एवं भाषा शैली की पूर्ण जानकारी हो जाती है। तो इक्कीसवें प्रश्न में राइट आंसर बताइए, हिंदी विषय में जो मूल्यांकन होता है उसमें वस्तुनिष्ठ प्रश्न पत्र की आवश्यकता क्यों पड़ती है? प्रश्न नंबर 21 में सही आंसर। देखो चौथा विकल्प क्या कह रहा है कि लेखन शैली एवं भाषा शैली की पूर्ण जानकारी हो जाती है।
जी नहीं, इसमें तो सिर्फ और सिर्फ ऑप्शन का चुनाव करना पड़ता है, तो लेखन शैली और भाषा शैली की पूर्ण जानकारी इससे नहीं होती है। छात्रों को संपूर्ण पाठ्यक्रम का अध्ययन नहीं करना पड़ता है, ये भी गलत है, क्योंकि वस्तुनिष्ठ प्रश्न तो ज़्यादा बनते हैं तो संपूर्ण पाठ्यक्रम का अध्ययन करना पड़ता है। छात्रों को मौलिक अभिव्यक्ति के अवसर मिल जाते हैं, गलत है, क्योंकि मौलिक अभिव्यक्ति के अवसर निबंधात्मक प्रश्नों में मिलते हैं। छात्रों को अंक देना सरल तथा अधिक विश्वसनीय होता है, ये बिल्कुल सही है साथियों, क्योंकि ऑब्जेक्टिव टाइप के प्रश्नों में निश्चित उत्तर होते हैं। अतः विकल्प एक आपके इक्कीसवें प्रश्न का सही उत्तर होगा। चलिए नेक्स्ट बाईसवें प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तो आपके प्रश्न नंबर बाईस, मूल्यांकन का क्षेत्र है सीमित, छोटा, असीमित और संकुचित। तो साथियों मूल्यांकन का क्षेत्र यहाँ पर क्या है? देखो संकुचित, सीमित, छोटा, तीनों ही शब्द एक जैसे अर्थ प्रकट कर रहे हैं, लेकिन असीमित इन तीनों से अलग है बिल्कुल। मतलब इसका प्रयोग आप विस्तृत के लिए भी कर सकते हो। विस्तृत मूल्यांकन का क्षेत्र विस्तृत होता है, अतः यहाँ पर विकल्प नंबर आपका तीन सही है साथियों प्रश्न नंबर बाईस में। देखो एक होता है मूल्यांकन और एक होता है मापन। मापन का क्षेत्र छोटा होता है और मूल्यांकन का क्षेत्र बड़ा होता है साथियों। मापन मूल्यांकन का ही एक भाग है, जबकि मूल्यांकन में मापन निहित होता है। तो चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर तेईस की ओर। तेईसवां प्रश्न देख लेते हैं। आपके प्रश्न नंबर तेईस है, भाषा है, क्या है भाषा? ध्वनि संकेतों का व्यवहार है, विचारों का आदान प्रदान करने का माध्यम है, आत्मा की अध्वन्यात्मक बातचीत है और उच्चारण अवयवों से उच्चारित यादृच्छिक ध्वनि की व्यवस्था है। तो दिए गए विकल्पों में से आपको सही आंसर देना है तेईसवें प्रश्न में, भाषा क्या है साथियों। देखो ध्वनि संकेतों का व्यवहार इसको भाषा नहीं कह सकते, बल्कि भाषा का सही अर्थ दिए गए विकल्पों में से लिया जाएगा। विचारों का आदान प्रदान करने का माध्यम किसको माना जाता है? भाषा को माना जाता है, क्योंकि हम अपने अंदर उठने वाले विचारों को कैसे व्यक्त करते हैं? भाषा के माध्यम से व्यक्त करते हैं। दूसरों के विचारों को कैसे ग्रहण करते हैं? भाषा के माध्यम से ग्रहण करते हैं। अतः दूसरा ही विकल्प आपके प्रश्न नंबर 23 में सही है साथियों। देखो मैंने जो यहाँ पर कमेंट बॉक्स है वहाँ पर अगर कोई त्रुटि होती है तो मैं उसमें संशोधन भी करता हूँ। बाई चांस किसी किसी टेस्ट में होता है संशोधन, बाकी ऐसा कुछ नहीं, बहुत ही कम चांसेज होते हैं संशोधन करने के, बट फिर भी आप कमेंट बॉक्स देख लिया करो। जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है वीडियो के नीचे, वहाँ पर मैंने जितने भी टेस्ट वगैरह है उन सभी की प्लेलिस्ट लगा रखी है साथियों। वहाँ पर उस लिंक पर क्लिक करके डिस्क्रिप्शन बॉक्स ओपन करो, वहाँ सारी चीज़ें आपको जानकारी मिल जाएगी। वहाँ से आप पिछले टेस्ट ही चाहे हिंदी के हो, शिक्षण विधियों के हो, साइकोलॉजी के हो, राजस्थान जीके की क्लास हो, आप देख सकते हो। तो चलिए चौबीसवां प्रश्न देख लेते हैं आपके प्रश्न नंबर चौबीस। ई सी ई ई सी सी ई के अंतर्गत किस बालकों को सम्मिलित किया जाता है? तीन से छः वर्ष की उम्र के बालकों को, सात से नौ वर्ष की उम्र के बालकों को, छः से नौ वर्ष की उम्र के बालकों को और जीरो से छः वर्ष की उम्र के बालकों को। तो साथियों जो एन टी टी होता है, एन टी टी।
उसी के अंतर्गत ये ई सी सी ई चलता है और इसमें जीरो से छः वर्ष तक के जो बालक होते हैं उनको सम्मिलित किया जाता है। तो चौथा विकल्प आपके प्रश्न नंबर चौबीस में सही है। अब आज का अंतिम और पच्चीसवां प्रश्न, लेकिन वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करिएगा और कमेंट करके बताइए कि पच्चीस में आपका कितना स्कोर बैठ रहा है साथियों। तो चलिए अंतिम और पच्चीसवां प्रश्न देख लेते हैं। राष्ट्रीय बाल नीति 1974 के अनुसार बालकों से संबंधित किस संगठन की व्यवस्था की गई है? चल बाल गृह, बाल सदन, बाल बाड़ी और आंगनवाड़ी। साथियों प्रश्न नंबर 25 में राइट आंसर बताइए। जो राष्ट्रीय बाल नीति आई थी उन्नीस सौ चौहत्तर में, उसके अनुसार आपको बताना है बालकों से संबंधित जिस संगठन की व्यवस्था की गई है उसको कहा जाता है बाल सदन। क्या कहा जाता है उसको? बाल सदन। सेकंड विकल्प आपके पच्चीसवें प्रश्न में सही है। तो ये उनचालीस टेस्ट आपके पूरे हो चुके हैं। ये जो आपको लिंक दिख रहा है ना, ये प्ले लिस्ट है, इस पर टच करके आप पिछले सारे टेस्ट दे सकते हो साथियों। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद सभी का।